Hello everyone, आज हम इस वीडियो में फ्रैक्शंस की worksheet सॉल्व करने वाले हैं। worksheet सॉल्व करना बहुत इंपॉर्टेंट होता है, इससे हमें ये पता चल जाता है कि हमें क्या चीज़ें समझ में आई है और क्या चीज़ समझ में नहीं आई है। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं Fraction की worksheet सॉल्व करना। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं फर्स्ट क्वेश्चन में है कि write the fractions for the shaded parts and complete the table. अब यहाँ पे कुछ फिगर्स दे रखे हैं, हमें क्या करना है, हमें करना है शेडेड पार्ट्स के फ्रैक्शंस लिखने हैं, क्योंकि क्वेश्चन में सिंपली मेंशन किया हुआ है कि शेडेड पार्ट्स के फ्रैक्शंस लिखो। तो चलिए फिर हम लोग स्टार्ट करते हैं। पहला हम फिगर लेते हैं। पहला फिगर है, इसमें देखिए ये एक ट्रायंगल दे रखा है। ये जो ट्रायंगल है ये कितने पार्ट्स में डिवाइडेड है, one two three, right, three parts में डिवाइडेड है। और कितने पार्ट शेडेड है, सिर्फ वन पार्ट शेडेड है। तो इसे हम Fraction में कैसे लिखेंगे? Fraction में लिखना और पढ़ना मैं ऑलरेडी पिछले वीडियो में बता चुकी हूँ, तो इस वीडियो में हम डायरेक्टली लिखेंगे। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हम लिख लिखते हैं टोटल नंबर ऑफ पार्ट्स जो आता है वो डिनोमिनेटर में, तो total number of parts one two three, तो हमने यहाँ लिख दिया थ्री। और कितने पार्ट शेडेड है, सिर्फ वन पार्ट, तो हमने यहाँ पे लिख दिया वन। तो हम इसे Fraction में कैसे पढ़ेंगे, वन थर्ड। चलिए अब बी पार्ट पे चलते हैं। इस बी पार्ट में ये जो फिगर दे रखा है इसमें टोटल कितने नंबर ऑफ पार्ट्स हैं, one two three four five six, right. तो हमने टोटल नंबर ऑफ पार्ट्स तो यहाँ पे सिक्स लिख दिया। अब कितने पार्ट शेडेड है, वन टू, तो हमने यहाँ पे लिख दिया टू। ये हो गया बी फिगर का Fraction. Now C figure पे चलते हैं हम। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे टोटल कितने नंबर ऑफ पार्ट्स हैं, one two three four five six seven eight. तो हमने एट तो यहाँ पे डिनोमिनेटर में लिख दिया। और कितने पार्ट शेडेड है, वन टू थ्री फोर फाइव, तो हमने फाइव यहाँ लिख दिया। अब चलते हैं डी पे। यहाँ पे देखिए ये जो सर्कल है इसमें टोटल कितने नंबर ऑफ पार्ट्स हैं, one two three four five six, तो हमने सिक्स यहाँ लिख दिया। और कितने पार्ट शेडेड है, सिर्फ वन पार्ट, तो हमने वन यहाँ लिख दिया। तो चलिए हमारा जो ये क्वेश्चन का एक पार्ट है वो कंप्लीट हो गया है। बट देखिए यहाँ पे दूसरा क्वेश्चन भी बोला गया है कंप्लीट द टेबल। तो चलिए यहाँ पे नीचे दे रखा है टेबल, अब हम इसे फिल करते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे क्या बोल रखा है, number of shaded parts that is numerator, right. तो फिगर ए के लिए हमें न्यूमरेटर लिखना है, फिर फिगर ए के लिए हमें डिनोमिनेटर भी लिखना है यहाँ पे, और यहाँ पे Fraction जो है वो भी लिखना है यहाँ पे। इसी तरीके से बी के लिए लिखना है, इसी तरीके से सी के लिए, इसी तरीके से डी के लिए लिखना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे फिगर ए में हमारे पास में न्यूमरेटर क्या है, ये जो टॉप नंबर होता है ये होता है न्यूमरेटर, राइट, और जो बॉटम नंबर होता है वो होता है डिनोमिनेटर। तो न्यूमरेटर क्या हो गया, वन, तो हमने यहाँ पे लिख दिया वन, और डिनोमिनेटर क्या हो गया, थ्री, तो हमने यहाँ पे लिख दिया थ्री। अब हमारे पास में Fraction क्या हुआ, वन थर्ड, राइट। अब चलिए बी पे चलते हैं। बी में क्या दे रखा है यहाँ पे, देखिए टू जो है वो न्यूमरेटर है तो हमने टू लिख दिया, और डिनोमिनेटर क्या है, सिक्स, तो हमने यहाँ पे लिख दिया सिक्स। और फिर इसके बाद हमारे पास में ये जो, ये क्या है, Fraction क्या आया, two six. Okay, now C पे चलते हैं। सी में क्या दे रखा है, देखिए यहाँ पे दे रखा है न्यूमरेटर फाइव और डिनोमिनेटर एट, तो न्यूमरेटर हो गया यहाँ पे हमारा फाइव और जो डिनोमिनेटर है वो है एट, तो हमारे पास में Fraction मिला फाइव एट्थ। ओके, अब नाउ हम चलते हैं डी पे। डी में न्यूमरेटर है वन, डिनोमिनेटर है सिक्स, तो यहाँ पे न्यूमरेटर हो गया वन, डिनोमिनेटर हो गया सिक्स, तो Fraction हो गया वन सिक्स्थ। तो चलिए ये टेबल भी फिल हो गई। अब हम चलते हैं सेकंड क्वेश्चन पे। यहाँ पे सेकंड क्वेश्चन में है colour to show one fourth in red and three fourth in blue. तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे कुछ फिगर्स दे रखे हैं, ये फिगर्स कलर्ड नहीं है, इन्हें हमें कलर करना है, पर किस हिसाब से कलर करना है, क्वेश्चन के अकॉर्डिंग। तो वन फोर्थ जो है अगर हम दिखाते हैं तो उसे हमें रेड से करना है, और अगर हम थ्री फोर्थ दिखाते हैं तो उसे हमें ब्लू से करना है। तो हम किसी भी फिगर को वन फोर्थ कर सकते हैं, किसी को भी थ्री फोर्थ कर सकते हैं, बट वन फोर्थ जो है वो रेड से होगा, थ्री फोर्थ ब्लू से होगा। तो पहले वाले फिगर को हम लोग वन फोर्थ करते हैं, बट आ, क्या आपको पता है कि वन फोर्थ और थ्री फोर्थ का क्या मतलब होता है? वन फोर्थ मतलब वन जो है वो एज इट इज न्यूमरेटर में आ जाएगा और फोर, फोर्थ जो है वो डिनोमिनेटर। ऐसे थ्री फोर्थ, थ्री जो है हमारा न्यूमरेटर, फोर्थ इज डिनोमिनेटर। ओके, तो चलिए अब हम इसे फिल करते हैं। तो हमें सिर्फ वन पार्ट ही शेड करना है, वो कौन सा, रेड कलर। तो हम पहले वाले फिगर को रेड कलर से कलर कर देते हैं। तो ये हो गया रेड कलर से हमने इसको फिल कर दिया। अब हम क्या करते हैं, सेकंड वाले को हम लोग थ्री फोर्थ दिखाते हैं। तो थ्री फोर्थ किसमें होना चाहिए, ब्लू कलर में होना चाहिए। तो थ्री फोर्थ के लिए हम ब्लू करते हैं। तो थ्री फोर्थ मतलब अब थ्री पार्ट जो है वो शेडेड होंगे। तो ये हो गया वन पार्ट शेडेड, ये हो गया second part shaded and last वाला हो गया हमारा थर्ड पार्ट शेडेड। तो ये थ्री पार्ट जो हैं वो शेड हो गए हैं। अब चलिए, अब हम लोग क्या करते हैं, मैं लास्ट वाले को ये फिर से वन फोर्थ दिखाती हूँ। तो वन फोर्थ में सिर्फ वन पार्ट शेड होगा, क्योंकि फोर तो टोटल पार्ट्स दे ही रखे हैं, सिर्फ वन पार्ट हमें शेड करना है, वो भी रेड कलर से। तो ये हो गया हमारा वन फोर्थ पार्ट, राइट। तो चलिए थर्ड क्वेश्चन पे चलते हैं। थर्ड क्वेश्चन में दे रखा है कि write two fractions for each as shown. यहाँ पे दो फिगर्स दे रखे हैं, figure A and figure B, और उससे रिलेटेड यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है, हमें इसे फिल करना है। तो देखिए यहाँ पे किस में लिखना है, हमें फ्रैक्शंस में लिखना है। तो यहाँ पे क्या बोल रखा है, डैश इज रेड, मीन्स जो हम लिखेंगे Fraction वो क्या होगा, रेड कलर के लिए लिखेंगे। जो पार्ट्स रेड में कलर है उनके, उसके लिए हम Fraction लिखेंगे। तो यहाँ पे कितने पार्ट्स रेड है, वन टू थ्री फोर, और टोटल कितने नंबर ऑफ पार्ट्स है, वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स। तो यहाँ पे लिख लेते हैं Fraction. सिक्स जो है टोटल नंबर ऑफ पार्ट्स हैं और हमें रेड के लिए लिखना है। रेड हमारे पास में कितना है, फोर, तो हमने यहाँ पे फोर लिख लिया। अब नीचे वाले में क्या बोला है, इज नॉट रेड। अब हमें लिखना है Fraction जो पार्ट्स रेड नहीं है उसके लिए। तो कितने पार्ट्स रेड नहीं है, सिर्फ टू पार्ट्स रेड नहीं है, तो फिर टू आ जाएगा हमारा न्यूमरेटर में और टोटल नंबर ऑफ पार्ट्स किसमें आते हैं, डिनोमिनेटर में, तो ये आ जाएगा सिक्स। अब देखिए यहाँ पे ब्लू में है, तो ये जो है पहले वाले में क्या है, ब्लू के लिए हमें Fraction लिखना है। तो कितने पार्ट्स ब्लू है, वन टू थ्री, और टोटल नंबर ऑफ पार्ट्स फाइव है। तो हम कैसे लिखेंगे, थ्री आ जाएगा हमारा न्यूमरेटर और फाइव हमारा आ जाएगा डिनोमिनेटर। अब हम लिखेंगे नॉट ब्लू के लिए, तो कितने पार्ट्स हमारे नॉट ब्लू है, सिर्फ टू पार्ट्स। तो यहाँ पे हमने लिख दिया टू न्यूमरेटर में और टोटल नंबर ऑफ पार्ट्स तो फाइव है, तो हमने यहाँ पे लिख दिया फाइव। तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग हम लोग न्यूमरेटर चेंज करते हैं। ओके, चलिए फोर्थ क्वेश्चन पे चलते हैं। यहाँ पे फोर्थ क्वेश्चन है, से वेदर ट्रू और फॉल्स। मीन्स ये जो स्टेटमेंट्स दे रखी है इसमें हमें बताना है कि ये ट्रू है या फॉल्स है। इस पिक्चर्स के अकॉर्डिंग हमें इसको ट्रू और फॉल्स बताना है। तो पहला ए में क्या दे रखा है, half the glass has water, means half of the glass क्या वाटर से फिल है? यहाँ पे देख सकते हैं आप, क्या यह हाफ फिल है? नो। तो ये स्टेटमेंट क्या हो गया, फॉल्स। तो हम यहाँ पे लिख देंगे फॉल्स। अब देखिए बी पे चलते हैं। बी में क्या है? Half the tomato is eaten. ये देखिए यहाँ पे इस फिगर में आप देख के बता सकते हैं क्या हाफ जो टमाटर है वो खा लिया गया है? यस, राइट, क्योंकि हाफ टमाटर ही यहाँ पे बचा हुआ है। तो ये हो गया हमारा ट्रू। तो यहाँ पे हम लिख देते हैं ट्रू। अब जो नेक्स्ट है उसमें क्या है? Eight people have shared this cake. यहाँ पे केक लिखा है, केक की जगह पिज्जा होना चाहिए, तो मैं यहाँ पे करेक्ट कर देती हूँ, इसे पिज्जा लिख देती हूँ मैं यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे पिज्जा का पिक्चर है तो यहाँ पिज्जा आएगा। ओके, नाउ इट्स करेक्ट। तो यहाँ पे देखिए eight people have shared this pizza. क्या एट लोगों ने इस पिज्जा को शेयर किया है? मीन्स एट इक्वल पार्ट्स में डिवाइडेड है ये। देख लेते हैं, one two three four five six seven eight, right, ये एट पार्ट्स में डिवाइडेड है। इसका मतलब आठ लोगों ने इस पिज्जा को शेयर किया है। तो इसका मतलब है कि ये स्टेटमेंट भी हमारा ट्रू है। तो आई थिंक आपको ये worksheet सॉल्व करनी आ गई होगी। अगर ये worksheet आप खुद से सॉल्व करना चाहते हैं तो इस worksheet की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, तो आप वहाँ से चेक कर सकते हैं। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है, यूज़फुल है आपके लिए, और आप इस चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको मेरी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन मिल सके। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.